So hello guys, CrazyUpdate here. So आज की वीडियो में हम बात करेंगे Paytm के बारे में। सो अगर आप Paytm के यूज़र हो, अगर आप Paytm यूज़ करना चाहते हो तो आपके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि Paytm पर आधार पेमेंट UPI सिस्टम को इनेबल कर दिया गया है। Aadhar UPI payment system की मदद से आप बिना एटीएम के Paytm पर अकाउंट बनाकर यूज़ कर सकते हो, UPI सिस्टम को इनेबल कर सकते हो। सो अगर आप भी Paytm यूज़ करना चाहते हो, आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है, एटीएम कार्ड नहीं है, अगर आप Paytm को यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पर अपडेट आ चुका है। अगर आप Paytm यूज़ करना चाहते हो, UPI यूज़ करना चाहते हो तो आसानी से आप आईडी क्रिएट कर सकते हो, UPI आईडी बना सकते हो और Paytm में आसानी से आप लिंक करके आसानी से UPI को बनाकर यूज़ कर सकते हो। Paytm में Aadhar UPI payment system को सभी बैंकों ने इनेबल कर दिया है, यानी कि सभी बैंकों ने लॉन्च कर दिया है। अगर आप किसी तरह का बैंक यूज़ करते हो, Paytm यूज़ करना चाहते हो तो आसानी से आधार पेमेंट सिस्टम की मदद से UPI आईडी क्रिएट करके यूज़ कर सकते हो। बहुत से लोग PhonePe, Google Pay, Paytm use करते हैं और फ़ोनपे पर पहले UPI payment system को इनेबल कर दिया है, यानी कि Aadhar UPI payment system को इनेबल कर दिया है, बहुत से लोग यूज़ कर रहे हैं। लेकिन अगर आप Paytm यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पर अपडेट आ चुका है, Aadhar UPI payment system को इनेबल कर दिया गया है। अगर आप किसी तरह का बैंक यूज़ करते हो तो आसानी से आधार पेमेंट सिस्टम को यूज़ कर सकते हो, यानी कि बिना एटीएम कार्ड के आप आसानी से पेमेंट कर सकते हो, UPI आईडी क्रिएट कर सकते हो। तो जैसे कि आप सभी को पता है, पहले फ़ोनपे पर Aadhar UPI payment system को इनेबल किया गया था और अभी तक गूगल पे में Aadhar UPI payment system को इनेबल नहीं किया हुआ है और अपडेट आ चुका है। अगर आप Paytm यूज़ करना चाहते हो तो Paytm यूज़ कर सकते हो, क्योंकि Paytm में Aadhar UPI payment system को इनेबल कर दिया गया है। सो सबसे पहले आपको अपना Paytm का अकाउंट क्रिएट करना होगा, फिर आपको UPI आईडी क्रिएट करना होगा और UPI आईडी क्रिएट करने के लिए आपको एटीएम का और आधार कार्ड का ऑप्शन दिया जाएगा। आपको आधार कार्ड को सिलेक्ट करना होगा, फिर वहाँ पर आपको डिटेल डालना होगा, ओटीपी आएगा और आपको ध्यान रखना होगा आपका मोबाइल नंबर बैंक में लिंक होना चाहिए और आपका आधार कार्ड में लिंक होना चाहिए, तभी आप UPI आईडी क्रिएट कर पाएंगे। तो यहाँ पर ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद आपको ओटीपी फिल करना होगा, फिर आपका UPI आईडी क्रिएट हो जाएगा और आसानी से आप आधार कार्ड के थ्रू UPI payment system को इनेबल करके यूज़ कर सकते हो। सो आई होप आज का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर लेना, साथ में शेयर कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट मिलता रहे। चलिए आज की वीडियो को यहीं एंड कर लेते हैं।